Overshadowed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Overshadowed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो ओवरशैडो का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल, यानी कि ओवरशैडो की सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Overshadowed. इसके अलावा जिसे ओवरशैडो किया गया हो या जो ओवरशैडो किया गया हो उसे एडजेक्टिव के रूप में हम Overshadowed कह सकते हैं। और ओवरशैडो का अर्थ होता है साया करना या छाया डालना, निष्प्रभ कर देना, फीका कर देना, छाया में रखना, रक्षा देना, ढांकना, छाया करना या महत्व से बढ़ चढ़कर होना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि घने बादलों ने पहाड़ को ढक लिया तो आप कहेंगे heavy clouds overshadowed the mountain, heavy clouds overshadowed the mountain.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।